दोस्तों, कल मैं बाजार में गया तो मुझे अपने पंखे के लिए एक wire चाहिए थी। तो जब मैंने बिजली की दुकान पर जाकर बोला कि मुझे पंखा लगाना है तो उसके लिए wire दे दो, तो दोस्तों दुकानदार मुझसे कहे कि आप ये बताइए कि आपको कितने sqmm की wire या cable चाहिए। तो दोस्तों मैंने उसे फिर से कहा कि मुझे पंखा लगाना है, उसके लिए मुझे wire चाहिए। तो बार बार यही क्वेश्चन वो कर रहा था कि आप ये बताइए कि आपको एक sqmm की wire चाहिए या ढाई sqmm की या चार sqmm की। तो दोस्तों ये sqmm आखिर है क्या, मैं भी कंफ्यूज हो गया कि ये sqmm क्या होता है। दोस्तों तब जब मैंने घर पर आकर इसके बारे में सर्च किया तब मुझे पता चला कि sqmm क्या होता है। दोस्तों आपके साथ भी ऐसा कई बार हुआ होगा कि जब भी आप मार्केट में तार लेने जाएं या cable लेने जाएं तो आपसे यह जरूर पूछा जाता है कि ये sqmm क्या होता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे।
Welcome back to electrical stuff for you. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि cable में sqmm क्या होता है और इसे कैसे निकाला जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि कोई भी wire हो या cable हो उसकी जो रेटिंग होती है वो sqmm में होती है। आपको हमेशा यही बताया जाता है कि एक sqmm की तार ले आओ या ढाई sqmm की, ऐसे ही चार, छः, दस sqmm की, सोलह sqmm की, पच्चीस sqmm की और अलग-अलग रेटिंग की तार होती है। बट दोस्तों मैक्सिमम बंदों को यह नहीं पता होता कि जो ये sqmm है ये क्या होता है, इसका क्या मतलब है और इसे कैसे निकाला जाता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इसी के बारे में हम बात करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि cable में sqmm क्या होता है और इसे निकाला कैसे जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि sqmm होता क्या है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो ये मेरे पास तीन cable पड़ी है, जिसमें जे सिंगल कोर की केबल्स है दो और जे हमारे पास टू कोर की cable है। तो दोस्तों मैक्सिमम बंदे सोचते क्या है कि जैसे मान लीजिए अगर जे एक, एक sqmm की cable है, ठीक है दोस्तों, तो वो सोचते हैं कि यो इसकी मोटाई है, मतलब इस पूरी cable की मोटाई है ये एक sqmm होगी। बट दोस्तों ऐसा नहीं होता है। अब इसमें जैसे कि दो तारे हैं तो दोनों तार एक एक sqmm की होगी। अब उसमें भी एक कंडीशन है कि बंदे ये सोचते हैं कि जो इंसुलेशन है उसके साथ ये एक sqmm की होगी, बट ऐसा नहीं है। ये विदाउट इंसुलेशन मतलब जो अकेली तार है, wire है जिसे हम बोलते हैं, वो एक sqmm की होगी। अब दोस्तों जो एक sqmm है ये wire की मोटाई नहीं है, क्योंकि जो sqmm है वो एरिया होता है ना कि मोटाई होती है। तो आपको क्या करना है कि किसी भी wire की, अब देखिए दोस्तों जो wire और cable में डिफरेंस है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई है, तो आप इस वीडियो को देख सकते हो जिससे आपको wire और cable में अंतर पता लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अब जैसे कि आपके पास जे एक cable है, ठीक है, अब इसमें जब इंसुलेशन हटा देंगे तो अंदर से अलग-अलग तारें निकलेंगी। ठीक है, तो जो इसका एरिया आएगा इन पूरी तारों का इसे हम स्क्वायर एमएम बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, अब ऐसा नहीं है, अगर ये मान लीजिए एक स्क्वायर एमएम की cable है तो इस तार की भी जो एरिया होगा वह एक sqmm होगा। ऐसे ही जो दूसरी तार है इसका जो एरिया होगा वो भी एक sqmm होगा। बट मैक्सिमम बंदे सोचते क्या हैं कि जो ये पूरी cable है इसका जो एरिया है वो एक sqmm है। नहीं दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। मैं आपको यहां पर ड्रा करके बता देता हूं। अब मान लेते हैं कि ये हमारे पास एक cable है जो कि 25 sqmm की थ्री कोर cable है। अब इसे थ्री कोर इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें तीन तारें हैं, तो ये रेड, येलो, ब्लू है। तो अगर ये 25 sqmm की cable है तो इसका मतलब ये हुआ कि इसमें जो आर फेस है वो भी 25 sqmm का होगा, ऐसे ही जो येलो फेस है वो भी 25 sqmm का होगा, और ऐसे ही जो ब्लू फेस है वो भी 25 sqmm का होगा। बट मैक्सिमम बंदे सोचते क्या है कि जो ये पूरी cable है इसका जो एरिया है वो 25 sqmm होगा, बट ऐसा नहीं होता है। अब दोस्तों, अब आपको ये तो क्लियर हो गया कि cable में sqmm होते क्या हैं। ऐसे ही आप और एग्जांपल ले लीजिए, तो जैसे ये दो तारें हैं, अब ये सिंगल कोर तार है, तो अगर ये मान लीजिए चार sqmm की तार है तो इसकी जो ये wire होगी, मतलब विदाउट इंसुलेशन wire होगी, इसका जो एरिया होगा वो चार sqmm होगा, ना कि विद इंसुलेशन एरिया होगा। अब बात आती है कि अगर हमें निकालना हो कि कोई भी wire है वो कितने sqmm की है, वो कैसे निकालेंगे। मान लीजिए आपके पास ये wire है, अब आपको नहीं पता ये कितने sqmm की है, ठीक है, क्योंकि हो सकता है इस पर जरा लिखा हो कि ये कितने sqmm की है वो मिट गया हो, wire पुरानी होने के साथ साफ हो गया हो, तो आपको निकालना हो कि आपको कैसे निकालना है कि cable कितने sqmm की है, तो आप कैसे निकालोगे। तो अब हम इसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों आपको करना क्या है कि जैसे आपके पास ये एक cable है, इसकी इंसुलेशन हटा लेनी है। अब हमारे पास ये तारें पहले से निकली हुई हैं, तो इसमें अलग-अलग Wires हैं, आप देख सकते हो ऐसे गुच्छा बना रहता है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, एक तार को लेना है इनमें से और इसकी मोटाई कैलकुलेट करनी है। अब दोस्तों इसकी मोटाई कैलकुलेट करने के लिए आपको यूज करना है बर्नियर कैलिपर। दोस्तों बर्नियर कैलिपर कुछ इस प्रकार का डिवाइस होता है जिससे आप छोटी से छोटी चीज की मोटाई को कैलकुलेट कर सकते हो एमएम में, ठीक है। आपको करना क्या है, बर्नियर कैलिपर की मदद से आपको एक wire की मोटाई को कैलकुलेट कर लेना है, जिससे आपका डायामीटर निकल जाएगा। तो दोस्तों हम मान लेते हैं कि जो इस wire का डायामीटर है वो हमारे पास है दो पॉइंट एक तीन एम एम, ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये मैंने जस्ट माना है, ऐसा नहीं है कि मैंने कैलकुलेट किया है क्योंकि मेरे पास बर्नियर कैलिपर नहीं है, बट मैं आपको निकालने के लिए ये हम मान के चल रहे हैं कि जो इसका डायामीटर है वो दो पॉइंट एक तीन एम एम आता है।
अब दोस्तों आपको इसका निकालना है रेडियस। ठीक है दोस्तों, आपको पता है कि जो रेडियस होता है वो डायामीटर का हाफ होता है, मतलब डायामीटर को जब आप 2 से डिवाइड कर दोगे तो आपके पास रेडियस आ जाएगा। तो यहां पर 2.13 डिवाइडेड बाय 2, तो दोस्तों इस wire का रेडियस आ गया एक पॉइंट जीरो छह छह एम एम। अब दोस्तों जो ये कैलकुलेशन है ये एम एम में ही की जाती है, क्योंकि जो वर्नियर कैलिपर हमारे पास कैलकुलेट करेगा वो भी हम एम एम में ही कैलकुलेट करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब हमारे पास एक wire का, देखिए इस पूरी cable में से सिर्फ एक wire का रेडियस आ गया है। ठीक है, अब हमें इस अकेली wire का एरिया कैलकुलेट करना है। तो दोस्तों एरिया कैलकुलेट करने का सिंपल सा फॉर्मूला है पाई आर स्क्वायर। अब इसमें जो पाई है इसकी वैल्यू आती है 3.14 और आर हमारे पास रेडियस है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम इस फॉर्मूले में इन वैल्यूज को डालते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा पाई आ गया 3.14 इंटू रेडियस हमारे पास 1.066 है, तो 1.066 इंटू अब स्क्वायर है इसलिए एक बार फिर से हमें रेडियस से गुना करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा 3.57 स्क्वायर एम एम। अब दोस्तों यहां पर sqmm इसलिए आया क्योंकि हमने यहां पर इसका एरिया निकाल दिया। ठीक है, अब दोस्तों जो ये 3.57 sqmm एरिया आया है वो एक पर्टिकुलर wire का आया है, मतलब ये सारी तारों का नहीं आया, ये एक तार का आया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, ये सारी तारों को गिन लेना है कि ये कितनी तारें हैं। तो यहां पर नंबर ऑफ Wires गिनेंगे। तो दोस्तों जब हम इसे कैलकुलेट करते हैं तो ये आता है 1 2 3 4 5 6 7, ये टोटल हमारे पास 7 नंबर Wires हैं। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, एरिया निकालना है पूरी cable का। तो दोस्तों अगर cable का एरिया निकालना है तो उसके लिए हमें क्या करना है, जो हमने सिंगल wire का एरिया निकाला 3.57 को गुना करेंगे हम 7 से। अब 7 से गुना इसलिए किया क्योंकि इस cable में जो टोटल Wires हैं वो हमारे पास 7 हैं। ठीक है दोस्तों, तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे पास आ जाता है 25 sqmm। इसका मतलब ये हुआ कि जो ये पूरी wire है इसका जो एरिया है वो 25 sqmm है, मतलब ये 25 sqmm की तार है। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको wire का या cable का एरिया निकालना होता है, मतलब sqmm निकालने होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब आपको यह भी पता लग गया कि wire में sqmm क्या होता है और अगर हमें किसी भी wire का sqmm नहीं पता तो उसे कैसे निकालेंगे इसके बारे में भी पता लग गया। तो दोस्तों अब आप इजीली बता सकते हो किसी भी दुकान पर भी या किसी को भी कि आपको कितने sqmm की तार चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो यूजफुल लगी होगी।
और अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you guys.